नमस्कार मित्रों, मित्रों आप शवी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूँ आज की एक नई और ताज़ा वीडियो में तो चलिए इसी के साथ बात करती हैं आपका देनिक राश्युफल 26 अगस्त 2021 के गुरुवार के आपके राश्युफल के बारे में सबसे बहले बता दी यहां समय जिनका भी बर्थनी है या फिर मारे सिनवर्शरी है आप सुभी को माईर तिरफ से धेर सारी सुब कामना है माता रानी जी के किरपाश से आप दिन दुगुनी राख्च शबुनी तरक्की करें तो आईए दुस्तों इसे के साथ बात करती ही आज के दिन गरह गोशर की अनुशार आपका लब श्वास्त कैरियर और धन की इस्तती कैशी रहने वाली है वही मित्रों वीडियो के आंत में सुब रंक और सुब अंक दिये गए हैं साथ ही सटिक उपाई जिन्हें आप जरूर देखिएगा आपको काफी अच्छा लगीगा हमारे फ्रिय दर्शक अगर आप अभी तक हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें शाथ ही एक प्यारा शक कमेंट जय लक्ष्मी नारायन लिखकर आज आप दिन की शुरुबात करें तो शलिए बात करती हैं पंचांग की अगर बात करें तो 26 अगस्त दिन आज गुरुवार का है और भादरपद के क्रिश्न पक्ष की चतुर्थी तिथी रहेगी शाम पांच बजकर 17 मिनट तक वही मित्रों शक के उपरांद क्रिश्न पक्ष की पंचमी नामक दिथी आरंब हो जाएगी नक्षचत्र की बात करें तो इस दिन रेवती नामक नक्षचत्र बन रही है रात्री के 10 बज कर 29 मिनट तक वही मित्रो इश्के उपरांथ अश्विनी नामक नक्षत्र आरम हो जाएगी योग की बात करें तो इस दिन गंड नामक योग बन रही है सुभा के 5 बज कर 25 मिनट तक वही मित्रों इसके उपरांत बृधी नामक यूग आर्म हो जाएगी और शंद्रमा इस दिन रहेगा मीन राशी पर रात्री के 10 बज कर 29 मिनट तक वही मित्रों इसके उपरांत मेंस राशी से गोशर करेंगी और आज का अविशित मॉर्थ का स्षमे रहेगा दो पहर के 12 बज कर 2 मिनट शीं दो पहर के 3 बज कर 3 मिनट तक यहाँ स्वमे निवेश करने से बचना चाहिए क्योंकि यहाँ स्वमे अश्वम माना जाता है शरीय बात करती ही आज का राशिफल ब्रिशव राशिजात को आज के दिन मिलने वाले अवशरों को हाथ से जाने नो दें उसे खोने ना दें वही मित्रों जगत से जुड़े लोगों को आज सुब समाशार प्राप्त होगा एक बड़ी खुश खबरी मिल सकती है ब्रिशव राशिजात को अपने कीमती और महतपोन वस्तों को आज सभाल कर रखें वह आज खोने की आजशंका रहेगे ब्रिशव राशिजात को मेहनत ही सभलता का पैमाना वनेगा इसलिए बोश के दिये गए काम में किसी भी प्रकार की लापरवाही ना करें उसे शमय पर पूरा करने की कोशिश करें ब्रिशव राशिजात को सोना सांदी की वैपारियों को भी कल से बहतर लाब होगा बात करें बिद्यार्थी वर की बिद्यार्थी वर कमियों को समय पर ठीक करने का प्रयाश करें और अधिक से अधिक मन अपने पढ़ाई पर ही दें पढ़ाई पर ध्यान फोकुस करें ब्रिशवरासी जात को बात करें शेहत की तो शेहत को लेकर परिस्तियां आज शमाने रहेगी वही मित्रों पुराने रोगों से जूज रहे मरिजों को आज राहत मिलेगी उनसे निशात मिल सकता है बिरिशवराशिजात को घर में आपके नए महवान के आनेशी प्रसनता का माहल बनेगा और खुशी का माहल रहेगा वही मित्रों फिताजी का मार्ग दर्शन आपके लिए काफी महतपूर्ण शाविद होगा ब्रिशवराशिजात को आज घरेलू जिम्मेदारियों का बोज आज आपके उपर अधिक पड़ेगा लेकिन आपको अपनी पत्नी का पूरा स्योग मिलेगा पूरा साथ मदद मिलेगा इससे नो शिर्फ आपका तनाव कम होगा बलकि एक दुसरे के लिए आपका प्यार और स समान भी बढ़ेगा आज एक दुसरे को समझने का मौका भी मिलेगा ब्रिशवराशिजाद को अगर आप परिवार के किसी सदस्थी की स्वास्ते को लेकर आप शिंती थें तो आज आपको इसे छुटकारा मिल सकता है इस anch's आज आपको लिजात मिल सकता है ब्रिश व्राश इसे वगेरा उधार कर्ज दिये थे तो वह आज आपको मिल सकता है उसे आज आप वसूली कर सकती है वही मित्रों करमचारियों के लिए आज का दिन शमाने रहेगा ब्रिशवराशिजाद को उच्छ अधिकारियों से तालमेल बहतर रहेगा साथ ही बैपारियों की आर्थिक स समस्या का भी समाधान होगा शिहत की बात करें तो शिहत के लिहाज से आज का दिन अच्छा रहेगा ब्रिशवराशिजाद को बात करें सुब रंग और सुब अंकी तो आज आपका सुब रंग पिंक हैपी रहेगा और भाग यंक आज आपका छे रहेगा तो ये था आपका देनिक राशिफर मित्रों अगर इन सबी जानकारियों से आप शेह मत हैं तो वीडियो को एक लाइक अभी कर दिए शाथ ही एक प्यारा शक कमेंट जै लक्षमी नारायन लेकर भगवान लक्षमी नारायन की शीधा आश्रवात प्राप्त करें